अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। भारतीय सेना ने एक बार फिर पाकिस्तानी आतंकवादियों के मंसूबों को नाकामयाब कर दिया है। एक आतंकी ठिकाना ध्वस्त किया गया है और इस ठिकाने से बड़ी मात्रा में हथियार और गोला बारूद बरामद हुआ है। सेटेलाइट तस्वीरों ने पाकिस्तान के चेहरे का नकाब एक बार फिर हटाकर रख दिया गया है, क्योंकि इन तस्वीरों में साफ-साफ दिख रहा है कि पाकिस्तानी इलाके से आतंकवादी भारतीय सीमा में घुसपैठ का प्रयास कर रहे हैं। आइए दिखाते हैं आपको क्या है पूरा मामला। सेना ने एक बार फिर पाकिस्तान की साजिश को नाकाम बनाते हुए जिला बारामूला के रामपुर सेक्टर के हथलंगा इलाके में आतंकवादियों का ठिकाना ध्वस्त कर भारी मात्रा में हथियार व गोला बारूद बरामद किए हैं। हथियारों की तादाद देखकर यह बात स्पष्ट होती है कि पाकिस्तान की मदद से कश्मीर में सक्रिय आतंकवादी आने वाले दिनों में किसी बड़े हमले की योजना बना रहे थे। भारतीय सेना की चिनार कोर रेजिमेंट ने इन हथियारों के साथ सेटेलाइट के जरिए ली गई तस्वीरों को भी सार्वजनिक किया है, जिसमें यह साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि पाकिस्तान की ओर से आतंकवादी भारतीय इलाके में घुसने का प्रयास कर रहे हैं। चिनार कोर द्वारा किए गए ट्वीट में बताया गया कि 22 अगस्त को उन्हें इस बात की जानकारी मिली थी कि सीमा पार पाकिस्तान से घुसपैठ का प्रयास किया जा सकता है। 30 अगस्त को जिला बारामुला के रामपुर सेक्टर में नियंत्रण रेखा के साथ सटे हथलंगा इलाके के जंगलों में संदिग्ध हलचल देखी गई। श्रीनगर स्थित रक्षा मंत्रालय के प्रवक्ता कर्नल राजेश कालिया ने बताया कि संदिग्ध हलचल देखे जाने के बाद सोमवार सुबह 5 बजे इलाके में सर्च ऑपरेशन चलाया गया। मौसम खराब होने की वजह से अभियान में काफ़ी परेशानी आई। इस बीच आतंकवादी वहां से फरार होने में कामयाब हो गए, परंतु जवानों ने अपना अभियान जारी रखा। देर शाम उन्हें सफलता तब मिली जब उन्होंने आतंकवादी ठिकाने को ढूंढ निकाला और वहां छिपाए गए हथियारों को बरामद कर लिया। छिपाए गए हथियार इलाके में सक्रिय आतंकवादियों की मदद के लिए थे। मौजूदा स्थिति को देखकर यह स्पष्ट होता था कि आतंकवादी अक्सर इस ठिकाने को हथियार छिपाने के लिए इस्तेमाल करते रहे होंगे। आतंकवादियों के लिए काम करने वाले उनके ओवरग्राउंड वर्कर या फिर स्वयं आतंकवादी मौका पाकर इन हथियारों को ले जाते होंगे और उनका इस्तेमाल करते होंगे। बरामद किए गए हथियारों में पाँच AK सैंतालीस राइफल, उसकी छः मैगजीन, दो बंद डिब्बे जिनमें बारह सौ चौवन राउंड हैं, छः पिस्तौल, उसकी नौ मैगजीन, छः राउंड, तेईस ग्रेनेड, दो UBGL grenade और दो Kenwood Radio sets शामिल हैं।
31 अगस्त को कश्मीर में तीन आतंकवादियों की गिरफ्तारी हुई, जो कि लोकल सपोर्ट के तौर पर भी काम कर रहे थे पाकिस्तानी आतंकवादियों के लिए। रियासी की एसएसपी ने एक बड़ा खुलासा किया है और बताया है कि किस तरीके से जो आतंकवादी खासतौर पे कश्मीर के ऐसे युवाओं को जिनको भ्रमित करके आतंकवाद की राह पर ले जाया जाता है, उनके परिवार वाले सॉफ्ट टारगेट होते हैं इन ISI हैंडलरों के लिए। क्या बता रही हैं रियासी की एसएसपी, आइए आपको सुना।
पाकिस्तान बेस्ड टेररिस्ट मोहम्मद कासिम, जो यहीं का ही रहने वाला है, मोहर का ही रहने वाला था, अंगराला जगह का, जो आज से 18 साल पहले एक्सफिल्ट्रेट कर गया हुआ है पाकिस्तान में, और वो वहाँ का जो इस सारे मॉड्यूल का मास्टरमाइंड वही था। और वो आ, कुछ मोहर में अपना एक बेस दोबारा से क्रिएट करने की कोशिश कर रहा था, जिसके लिए उसने यहाँ के कुछ लोकल्स जो हैं, जो किसी ना किसी तरीके से मिलिटेंसी के साथ जुड़े हुए थे, चाहे उनके परिवार वाले थे, बेटा है, बाप है, कज़न ब्रदर हैं, जो मारे भी गए, और उनको ये टारगेट करता है। इसका जो मोडस ऑपरेंडी ये है कि क्योंकि ये सॉफ्ट टारगेट्स होते हैं, गरीबी भी है, नौकरी नहीं है, तो इनको कहीं ना कहीं ये अपने साथ जोड़ रहा था ताकि अगर इन फ्यूचर अगर ये कुछ infiltration करना चाहें कश्मीर की तरफ, तो इनको एज गाइड की तरह इस्तेमाल कर सकें, चाहे लॉजिस्टिक सपोर्ट दिलवा सकें या नए रिक्रूट्स भी ज्वाइन करना चाहें। जैसे एक, एक आदमी का बयान आया है, एक शख्स का, कि उसने कहा है कि मुझे कहा गया कि भाई आप मुझे बताइए कुछ लोग हैं जो ज्वाइन करना चाहेंगे, जो पाकिस्तान आना चाहेंगे। इसका मतलब तो यही है कि वो रिवाइव करने के उसमें हैं, मोड में है कि दोबारा से ये रिवाइव हो सके। कुछ 11 लोग थे बेसिकली, जो सस्पेक्ट्स थे वो 11 थे जो हमने पिकअप किए थे पूछताछ के लिए, जिसमें से ज़ीरो डाउन करके हम 3 पे आ गए कि इन 3 का जो है वो मेन रोल रहा है। मगर अभी बाकियों को भी हमने रूल आउट नहीं किया है। उसमें एक लेडी भी है, वो जम्मू की है, उसने मतलब ये एडमिट किया है कि हाँ वो पाकिस्तान गई थी और वहाँ पे कासिम ने उसे कुछ पैसे भी दिए और कहा, गिफ्ट्स भी दिए और कहा कि ये इनको दे देना।